तो बच्चों अब करते हैं सेवनटीन का थर्ड पार्ट और देखिए बिल्कुल मैंने यहाँ पे लिख लिया है A equals to B K C equals to D K and E equals to F K अब इसको सॉल्व कर लेता हूँ, पहले मैं लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व करता हूँ, फिर जैसे ही लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व कर लूँगा फिर मैं राइट हैंड पे आऊँगा और दोनों को इक्वल कर लेता हूँ, है ना। तो लेफ्ट हैंड साइड तो ये हो जाएगा बच्चों मेरे पे A square upon B square plus C square upon D square plus E square upon F square, right. अब यहाँ पे मैं लेफ्ट हैंड साइड में जहाँ जहाँ पे ए है वहाँ पे बी के, सी है डी के एंड ई है एफ के। तो देखिए ए स्क्वायर है तो मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे B square K square upon B square. देखिए ए की जगह बी के होता है और ए स्क्वायर की जगह बी का बी स्क्वायर होगा और के का बी स्क्वायर होगा, है ना। अब सी के जगह क्या होगा, डी का बी स्क्वायर, के का बी स्क्वायर अपॉन डी के, और ई की जगह क्या होगा बच्चों, एफ का बी स्क्वायर, के का बी स्क्वायर अपॉन एफ स्क्वायर, है ना, नीचे एफ स्क्वायर था। अब ध्यान से देखिए बच्चों, मैं इस बी स्क्वायर से बी स्क्वायर काट सकता हूँ, डी स्क्वायर से डी स्क्वायर, एफ स्क्वायर से एफ स्क्वायर, तो क्या बचा बच्चों, K square plus K square plus K square which is three K square, ठीक है। देखो one K square, one K square, one K square, तो ऐड करा तो three K square. Left hand side में मेरे पे ये आ चुका है। अब मैं अब राइट हैंड साइड सॉल्व करता हूँ। तो देखिए अब ये मैं राइट हैंड साइड सॉल्व कर रहा हूँ। अब राइट हैंड साइड में सॉल्व कर रहा हूँ तो देखिए ध्यान से ए की जगह मैं लिख सकता हूँ बी के, तो बी के और सी की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, डी के, डी के अपॉन बी डी प्लस सी की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, डी के इंटू ई की जगह क्या लिख सकता हूँ, एफ के अपॉन डी एफ प्लस ए की जगह मैं लिख सकता हूँ बी के, देखिए ए की जगह मैं लिख सकता हूँ बी के यहाँ पे, और ई की जगह मैं लिख सकता हूँ एफ के अपॉन बी एफ। तो ध्यान से देखिए यहाँ से बी से ये बी कैंसिल आउट, डी से ये डी कैंसिल आउट, अपॉन में है मल्टीप्लाई में, तो मैं कर सकता हूँ डी से डी, एफ से एफ, बी से बी, एफ से एफ। क्या बचा बच्चों, के इंटू के, तो ये हो जाएगा K square plus K square plus K square, one K square, one K square, one K square which is three K square. और बच्चों ध्यान से देखिए ये मेरे पे राइट हैंड साइड आ चुका है और right hand side equals to मेरा लेफ्ट हैंड साइड है, तो हो चुका है ये क्वेश्चन भी। तो right hand, sorry left hand side equals to right hand side, hence proof. चलो नेक्स्ट करते हैं।